Hello guys, welcome to all information for visually impaired my official YouTube channel. यहाँ आप सभी को मिलती है फुल्ली एक्सेसिबल टॉक बैक के साथ ज्ञानवर्धक टेक्नोलॉजी, जॉब अलर्ट से संबंधित नई नई अपडेट्स। इन नई अपडेट्स को पाने के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक्स, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो की सबसे पहले अपडेट। तो continue watching information for visually impaired YouTube channel.
So hello everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो भाई आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी latest update निकल कर आ रही है SSC CGL 2022। जी हाँ दोस्तों, एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक notice आया है SSC CGL 2022 के रिगार्डिंग। तो complete information बताऊंगा क्या वो notice है और उसमें दोस्तों हमारे लिए यानी कि जो दिव्यांग हैं या फिर जो visually impaired है उनके लिए क्या बातें कही गई हैं, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, सारी बातें उसमें हम, अ, आज की वीडियो में हम आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जो मोस्ट इम्पोर्ट, अ, मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो भी आपको बड़े ध्यान में रखनी है और ध्यान से समझना है। और एक बहुत बड़ा चेंज अभी SSC CGL में, अ, 2022 में इस बार हमें देखने को मिल रहा है। अब वो चेंज क्या है वो भी आपको इस वीडियो में बहुत ही विस्तार से जानने को मिल जाएगा। बस उसके लिए आपको दोस्तों करना सिर्फ इतना होगा कि इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। यदि आप इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके देखेंगे या बीच में थोड़ा-थोड़ा गैप दे के देखेंगे या छोड़ के चले जाएंगे तो आपको जानकारी आधी अधूरी मिल पाएगी, फिर उसका मज़ा आपको भी नहीं आएगा और हमें बनाने वालों को भी नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अगर आप देखना शुरू कर ही चुके हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जो notice है पहले हम उसको इंग्लिश में रीड करेंगे, फिर उसको हिंदी में रीड करेंगे, फिर फाइनली मैं उसका कंक्लूजन आपको बताऊंगा भाई मेजर जो चेंजेस हैं वो क्या है, किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, क्या हमारा document verification SSC इस पर नहीं करेगा। ये सबसे बड़ा चेंजेस दोस्तों इस बार देखने को मिल रहा है कि एसएससी हमारा जो document verification है वो इस बार नहीं करवाने वाला है। अब कौन करवाएगा, कैसे करवाएगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको पूरी 100% एक्यूरेसी के साथ क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको यही कहूँगा कि हमारे चैनल के द्वारा इसी तरह की जानकारी हमेशा रेगुलर वीडियोस ले आती रहती है, हमारे चैनल पे इसी तरह की अपडेट्स आती रहती हैं। सो गाइज़ अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और पहली बार आए हैं सो गाइज़ नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हमारे चैनल का हिस्सा बन जाओ, जुड़ जाओ हमारे चैनल के साथ, क्योंकि हमारा चैनल आपके लिए ही मेहनत करता है, आपके लिए ही कंटेंट लेके आता है। और यदि आप बेल आइकन को ऑल पे नहीं करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन हमारा नहीं मिल पाएगा, तो आप बेल आइकन को ऑल पे भी ज़रूर सेट कर दीजिए, ठीक है। और वीडियो को अगर आप देखना शुरू कर चुके हैं और लास्ट तक देखने वाले हैं तो यार बाद में आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं, ठीक है। तो लाइक का बटन प्रेस कर दो ताकि हम, अ, मोटिवेट हो सकें आगे वीडियोज़ बनाने के लिए।
और एक इन्फॉर्मेशन एक और देनी है कि हमने एक नया चैनल क्रिएट किया है जिसका नाम है तरुण जुनेजा व्लॉग्स। दोस्तों उस चैनल का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, डाल दिया है मैंने और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया है। कमेंट बॉक्स खोलोगे तो वहाँ पे आपको मेरा पहला कमेंट मिल जाएगा, वहाँ पे लिंक अटैच कर दिया मैंने। आप जाइए दोस्तों उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी मैंने वो न्यू चैनल बनाया है, उस पर कोई वीडियो अपलोड नहीं की है। हंड्रेड सब्सक्राइबर हो जाएंगे फिर उस पर वीडियो अपलोड करना शुरू कर दूंगा। बिकॉज दोस्तों वो चैनल बनाने का मेरा मोटिव एक यही है कि जो दृष्टिबाधित दिव्यांगजन होते हैं वो अपनी यात्रा सुगम कैसे बना सकते हैं। सपोज आप ट्रेन में जा रहे हैं, बस में जा रहे हैं, फ्लाइट में जा रहे हैं, किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ता है, किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, या फिर कोई यात्रा में जा रहे हैं, हिल स्टेशन पे जा रहे हैं, तमाम चीज़ें या किचन से रिलेटेड लाइफस्टाइल, बहुत सी चीज़ें मैं उस चैनल पे लेके आऊँगा आप सभी के लिए। तो गाइज़ उस चैनल को ज़रूर से ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों का उस चैनल पे भी सपोर्ट मिले, ताकि हम आगे बढ़ पाएँ, ठीक है। तो ये तो बात हुई सारी, है ना। अब हम बात कर लेते हैं मेन मोटिव पे, जो हमारा आज की वीडियो का फोकस है। तो चलिए मैं आपको पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके चलता हूँ। एसएससी की सीजीएल का जो नोटिफिकेशन आया वो ऑफिशियल वेबसाइट पे देख लेते हैं। पहले हम उसको रीड करेंगे हिंदी, इंग्लिश तथा हिंदी में, उसके बाद हम उसको फाइनली मैं आप उसका कंक्लूजन आपको बता दूंगा, ठीक है। फाइनल लास्ट में मैंने इस वीडियो के बताया है कि आपको आ, किस तरीके से जो document verification इस बार होने वाला है, किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
Search or type web address.
चलिए मैं
Search or type official IPS official ESIC official website. NSPPFMS. UG official S IPS official web SSC official website.
चलिए मैंने गूगल पे डाल दिया SSC official website.
Password indeterminate. Loading. SSC.nic.in.
ये देखिए S S C dot N I C dot in, ये ऑफिशियल वेबसाइट मैंने दोस्तों यहाँ पे एसएससी की ओपन कर दी है, ठीक है।
Show passwords available.
अब सिंपली मुझे यहाँ पे क्या करना है, राइट स्वाइप करते करते आगे चलना है।
Captcha mat. Try another. Enter text. Login. Forgot password. New user. Calendar. Examination. Ficken. 29. Click here. New seat. Latest news. September 27, 2020. New GIF image. Important notice. Combined graduate level examination dash 2022.
देखिए कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल मतलब SSC CGL, ठीक है, सीजीएल की फुल फॉर्म है ये। तो इसका 27 सितंबर का आपको ये notice है दोस्तों। वीडियो थोड़ा लोड इस आ, वीडियो जो थोड़ा लेट आपको इसलिए मिल पा रहा है बिकॉज दोस्तों इस पे मुझे रिसर्च करना पड़ा काफ़ी सारा, तभी मैं आप सभी के लिए जानकारी जुटा पाया हूँ, ठीक है।
1750.
चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ,
Download file again. Downloads. Cancel. Download.
डाउनलोड पे क्लिक कर देते हैं, ओपन विद आएगा, इसको ड्राइव में ओपन कर लेंगे हम यहाँ पे।
Chrome. Open with. Info OneDrive. G2O. Samsung. Samsung Note. Drive. Drive. PDF viewer.
ये देखिए अब इसको मैंने यहाँ पे ड्राइव में ओपन कर लिया, ठीक है।
Drive. Page 1 of 3. Zoom 162%.
तीन पेजों का ये notice है दोस्तों। आ, इस वीडियो के लास्ट में मैंने आपको बता रखा है कि इसका जो कंक्लूजन है वो क्या है, इसीलिए एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक वीडियो को लाइक करना भूल गए तो लाइक का बटन दबा दो, नीचे दिया हुआ है, और इस वीडियो को सभी तक शेयर कर दो यार, अपने तक मत रखना, ताकि सभी को ये इन्फॉर्मेशन मिल सके, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि दोस्तों ये जो notice है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खासकर visually impaired के लिए, ठीक है।
अब वो क्या है, आपको पता है कि जो एसएससी की वैकेंसीज हैं वो इस बार 20,000 है SSC CGL की 2022 की, ठीक है। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत ही अच्छा दोस्तों गोल्डन चांस है आपके पास इसमें सिलेक्शन लेने का। इसका डिटेल नोटिफिकेशन ऑलरेडी हमने अपने चैनल पे डाल रखा है, जाइए अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो सिंपली यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए SSC CGL complete information 2022 by Tarun Juneja या इंफॉर्मेशन फॉर विजुअल इंपेयर्ड। इस तरीके से करेंगे तो आपको पहला वीडियो हमारा मिल जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ मैं और यहाँ पे क्लियर करता चलूँ आप सभी के लिए कि भाई जो इस बार एसएससी की वैकेंसीज है ना, वो 10,000 वैकेंसी इस बार पोस्टल असिस्टेंट की इसमें होने वाली है या सोशल, सोशल असिस्टेंट की जो होती है, उसमें से दोस्तों 10,000 में 100 वैकेंसीज हमारी आराम से बनती है, तो वो हमें मिलेंगी। बाकी जो 10 वैकेंसीज हैं वो दोस्तों अदर इंस्पेक्टर वगैरह की हैं सारी, इंस्पेक्टर होता है जो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर वगैरह वगैरह, तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो इसका जो वैकेंसीज का notice है दोस्तों वो बहुत जल्द आपको एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा। जैसे वो notice आएगा तो complete information आपको हमारे चैनल के द्वारा मिल जाएगा कि visually impaired के लिए कौन-कौन से डिपार्टमेंट में कितनी कितनी वैकेंसीज अलॉट की गई है। क्योंकि जब SSC का नोटिफिकेशन आता है, चाहे कोई भी नोटिफिकेशन हो, चाहे SSC MTS हो, CGL हो, CHSL हो, जब भी notice आता है तो उसके टीयर वन के बाद ही ये वैकेंसीज सारी अनाउंस करता है, ठीक है। अभी खाली notice देता है ये। तो चलिए ये सब बातें हो गई, अब मैं आपको notice पढ़ के दिखा देता हूँ, ठीक है।
5:52 p.m.
तो पहला notice, पहला पेज हम इसको पढ़ेंगे, बड़े ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। चलिए इसको कंटिन्यू हम पढ़ते हैं हम यहाँ पे।
भारत सरकार कर्मचारी चयन आयोग कामक लोक शिकायत और पेंशन न्यायालय, लाख बारह, का कार्यालय परिसर, लोधी रोड, नई दिल्ली।
Minus one one zero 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 three combined F. No. HQPPI 311 2022 PP underscore one level examination 2022 CGLE 17.09.2022 and note the following. I. They should submit their online application much before the closing date, i.e. 08.10.2022, and not to wait till the last day to avoid the possibility of disconnection slash inability or failure to log into the website on account of heavy traffic on the servers during the closing days. Date for submission of application shall be granted under any circumstances, i.e., the scheme and syllabus of the examination and mode of selection for CGLE is different as compared with that of CGLE. The notice of CGLE 2022. The aspirants are advised to go through the same thoroughly before applying for CGLE. Document verification, DV, process for CGLE departments slash organizations after declaration of the commission will not undertake detailed scrutiny of applications for the and other aspects at the time of written examination, and, therefore, candidature will be accepted only provisionally. Candidates must go through the requirements of educational qualification, experience, age, physical and medical standards, etc. Satisfy themselves that they are eligible for the posts and possess valid documents. The certificates slash documents in support of their educational qualifications and caste slash category, etc. shall be sought at the time of document verification by the U.S.
Lodhi road.
Government of India Staff Selection Ministry of Personnel, Public Grievances and Pensions, Number 12, CGO Complex, Lodhi Road, New Delhi. Important Notice Combined Graduate Level Examination, 2022 PP underscore 1. The aspiring candidates for Combined Level Examination, 2022, CGLE 2022, may refer to the notice of examination dated 17.09.2022 and note the following. They should submit their online application much before the closing date, i.e., and not to wait till the Last date to avoid the possibility of disconnection slash inability or failure to log into the website on account of heavy traffic on the servers during the closing days. Candidates are further cautioned that no extension of last or submission of application shall be granted under any circumstances. The scheme and syllabus of the examination and mode of selection for CGLE is different as compared with that of CGLE 2021. The same has been given in detail in 2022. The aspirants are advised to go through the same applying for CGLE 2022. Document verification, DV, process for CGLE 2022 will be done by the user organizations after declaration of final result by the Commission. The Commission will not undertake detailed scrutiny of applications for the and other aspects at the time of written examination, and, therefore, candidature will be accepted only provisionally. Candidates must go through the requirements of educational qualification, experience, age, physical and medical standards, etc. Satisfy themselves that they are eligible for the posts and possess valid documents. The certificates slash documents in support of their educational qualifications and caste slash category, etc. shall be sought at the time of document verification by the U.S. Government of India Staff Selection Commission Ministry of Personnel, Public Grievances and Pensions, Block number 12, CGO Complex, Lodhi New Delhi dash 110003. The aspiring candidates for Combined Graduate 2022 may refer to the notice of examination dated they should submit their online application much before the closing date, i.e., and not to wait till the last day to avoid the possibility of disconnection slash inability or failure to log into the website on account of heavy traffic on the servers. Candidates are further cautioned that no extension of last or submission of application shall be granted under any circumstances. The scheme and syllabus of the examination and mode of selection for CGLE 2022 2 021. The same has been given in detail in 2022. The aspirants are advised to go through the same will be done by the user final result by the commission. The commission will not undertake detailed scrutiny of applications for the eligibility and other aspects at the time of written examination, and, therefore, candidature will be accepted only provisionally. Candidates must go through the requirements of educational qualification, experience, age, physical and medical standards, etc., and satisfy themselves that they are eligible for the posts and possess valid documents. The certificates slash documents in support of their educational qualifications and caste slash category, etc. shall be sought at the time of document verification by the user.
तो देखा दोस्तों आपने, ये हमने इसका फर्स्ट पेज यहाँ पे रीड किया, ठीक है।
5:56 p.m.
चलिए हम इसका दूसरा पेज रीड कर लेते हैं।
Page 2 of 3. Departments slash organizations. Physical and medical standards will be ascertained by the user departments slash organizations after the declaration of final result. After scrutiny of the certificates slash documents of X slash caste slash category, etc., if any claim made in the application is not substantiated by valid certificates slash documents, the candidature of candidate will be cancelled slash rejected by the user departments slash organizations. In such scenario, the candidate will be solely responsible for the same, and the commission will not have any responsibility. Any grievance received in this regard in any form like post, fax, email, by hand, etc. shall not be entertained by the commission and will be summarily rejected. If preference for various posts and departments will be taken from the candidates through online option form on the website of the commission before declaration of final result. A candidate will not be considered for a post in ministry slash department slash organization if he has not indicated his preference for it. Options once submitted shall be treated as final and will not be changed subsequently under any circumstances. Therefore, candidates must be careful in exercise of such options. Candidates who do not submit their post preferences on the website of the commission within the stipulated time will not be considered for any post in the final result.
Such candidates shall not be provided with another opportunity to exercise preference for posts and will be solely responsible for the same. Any grievance received in this regard in any form like post, fax, email, by hand, etc. shall not be entertained by the Commission and will be summarily rejected. V. There are a few posts like Inspector, Central Excise slash Examiner slash Preventive Officer, Inspector, and Sub-Inspector in CBN, Ministry of Finance, Sub-Inspector slash Junior Intelligence Officer in NCB, MHA, Sub-Inspector in CBI and NIA, UDC and BRO, etc., which have specific requirement of physical standards, physical tests and medical standards, details of which is given in Annexure XVII and Annexure XVIII of the Notice of CGLE 2022. Physical and medical standards will be ascertained by the user departments slash organizations after the declaration of final result. The candidates are advised to contact the concerned user department slash organization for further clarification, if any. Vi. The suitability of posts for various benchmark disabilities under the Rights of Persons with Disabilities RPWD Act 2016 will be considered in accordance with notification number 38-16/2020 DD3 dated 04.01.2021 issued by Department of Empowerment of Persons with Disabilities. Divyangjan, Ministry of Social Justice.
ठीक है दोस्तों, ये हो गया इसका सेकंड पेज। चलिए थर्ड पेज देख लेते हैं फटाफट।
Page 3 of 3. And empowerment are as identified and intimated by the indenting departments slash organizations for specific posts. However, all PWBD aspirants are requested to apply for the examination before the closing date of receipt of applications. Vi. The candidates may carefully note instructions regarding photograph to be uploaded on the application form viz. It should be of specified size and dimension, without spectacles and cap, not having side profile, etc. V. Candidates are advised to check their form through preview or print option before submitting the form. Under Secretary, P and PI, 27.09.2022.
तो ये था दोस्तों इसका notice इंग्लिश में, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या दिए गए चलिए उसको समझ लेते हैं, उसके बाद इसको हिंदी में रीड कर लेते हैं। अब इसमें जो मेनली बात कही गई है दोस्तों, सबसे बड़ी बात इसमें ये कही गई है कि भाई आपका जो इस बार SSC CGL 2022 का जो document verification दोस्तों यहाँ पे होने वाला है वो आपका एसएससी नहीं करवाएगा। अभी तक क्या होता था, चाहे वो एसएससी एमटीएस हो, सीएचएसएल हो, सीजीएल हो, जीडी हो, कोई भी एग्जाम एसएससी करवाता था तो उसका document verification वो खुद करवाता था, है ना, इसमें सीजीओ कॉम्प्लेक्स में बुला के, जैसा कि आप सभी को पता होगा। बट इस बार एसएससी ने सीजीएल में चेंज कर दिया है, वो document verification खुद ना करवा के जो यूज़र डिपार्टमेंट है जहाँ पे आपकी पोस्टिंग होएगी वो डायरेक्टली आपका डीवी करेंगे। और एसएससी ने ये डिक्लेयर कर दिया notice में कि भाई अगर आपने फॉर्म भरते समय कोई भी गलती कर दी, एनी how कोई भी, अगर आपने एक डेट ऑफ बर्थ का पॉइंट वन भी गलत कर दिया या फिर आपने कैटेगरी गलत कर दी, कुछ गलत मेंशन कर दिया, तो उसके जिम्मेवार आप खुद होंगे।
1800.
पहले तो एसएससी आपको टाइम दे देता था कि भाई इसको ठीक करवा लो, बट जो यूज़र डिपार्टमेंट होगा पर्टिकुलर जहाँ पे आपका सिलेक्शन होने वाला है वो आपको दोस्तों कोई मौका इस बार नहीं देने वाला है। इसलिए आपको फॉर्म भरते समय बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतनी है। यदि आपको लगता है कि फॉर्म आपसे गलत हो गया, आप फॉर्म पहले से भर चुके हैं, तो 12 तारीख को इसकी करेक्शन विंडो ओपन हो जाएगी, जिसका वीडियो बना के मैं आपको चैनल के माध्यम से बता दूंगा। तो वो विंडो जब ओपन होगी उस टाइम आप अपने फॉर्म को करेक्ट कर पाएंगे, यदि आपका फॉर्म सबमिट हो गया, गलत भर दिया आपने तो, ठीक है। 12 अक्टूबर याद रखिएगा।
और इसमें दूसरी बात सबसे बड़ी क्या कही गई है खासकर visually impaired के लिए कि भाई जो फ़ोटोज़, जैसे हम फॉर्म भरते समय फ़ोटो साइन अपलोड करते हैं, हम तो चलो ठीक है, बट जो दोस्तों फ़ोटो अगर आप अपलोड करेंगे ना तो फ़ोटो में आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि फ़ोटो में आपने चश्मा नहीं लगाया होना चाहिए, आपकी फ़ोटो में आपको चश्मा बिना चश्मे के फ़ोटो अपलोड करनी है। और सेकंड, आपको कोई कैप वगैरह नहीं लगानी है, बिल्कुल सिंपल फ़ोटो चाहिए इसमें, ना कोई चश्मा ना कोई कैप ना कोई कानों में बाली, इस तरह की चीज़ें बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, सिंपल फ़ोटो होनी चाहिए। और कई लोगों के मन में कन्फ्यूज़न होती है कि भाई फ़ोटो में डेट डालनी है कि नहीं डालनी है, वो आपकी मर्जी है दोस्तों। अगर आप डेट डाल देंगे तो आपको तीन महीने पुरानी ही डालनी है, उससे ज़्यादा लेट नहीं डालनी है। यदि आप डेट नहीं भी डालेंगे तब भी आपका फ़ोन एक्सेप्ट हो जाएगा, ऐसी कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी, ठीक है। अब तीसरी अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ लिमिटेशन दी गई हैं कि भाई जो फिजिकली चैलेंज होते हैं आ, उनको कौन-कौन सी पोस्ट के लिए यहाँ पे बताया गया है, भाई कौन-कौन सी पोस्टों के लिए कंसीडर किया जाता है, ये सब चीज़ें हैं। अभी हम इसको हिंदी में रीड करेंगे तो और अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। तो मेनली जो सबसे बड़ा चेंज है यहाँ पे वो यही है कि आपका जो डीवी है वो इस बार एसएससी कंडक्ट नहीं कराएगा, ठीक है। चलिए अब हम इसको एक बार हिंदी में रीड करते हैं, बाकी की बातें मैं आपको इस नोटिफिकेशन को हिंदी में रीड करने के बाद बता देता हूँ।
Page 2 of page 1 of 3.
भारत सरकार कर्मचारी चयन
Function function clear. Select copy.
चलिए मैंने इसको कॉपी कर लिया, अब इसको हम
Copied. Home. One UI page 4 app screen vocalizer voice translate. Trans enter text. And showing recently.
भारत सरकार कर्मचारी भारत सरकार
Go.
चलिए इसको हिंदी में रीड करते हैं एक बार।
English.
भारत सरकार कर्मचारी चयन आयोग कामक लोक
New translation. Navigate up.
भारत सरकार कर्मचारी
Hindi. Copy speak trans.
भारत सरकार कर्मचारी चयन आयोग कामक लोक शिकायत और पशन मंत्रालय लाख बारह कई कार्यालय परिसर लोधी रोड नई दिल्ली लाख दस हजार तीन संयुक्त था संख्या मुख्यालय पीपीआई तीन नवंबर दो हजार डट पीपी एक स्तरीय परीक्षा दो हजार बाईस सीजीएलई सत्रह सितंबर दो हजार बाईस और निम्नलिखित नोट करें। मैं उन्हें अपना ऑनलाइन आवेदन अंतिम तिथि से बहुत पहले जमा कर देना चाहिए आठ अक्टूबर दो हजार बाईस और वियोग की संभावना से बचने के लिए अंतिम तिथि तक प्रतीक्षा न करें। सर्वर पर भारी ट्रैफिक के कारण वेबसाइट पर लॉगिन करने में असमर्थता या विफलता समापन के दिनों में आवेदन जमा करने की तिथि किसी भी परिस्थिति में दी जाएगी।
I.
सीजीएलई के लिए परीक्षा की योजना और पाठ्यक्रम और चयन का तरीका सीजीएलई की तुलना में अलग है। सीजीएलई 2022 की सूचना उम्मीदवारों को उसी के माध्यम से जाने की सलाह दी जाती है।
C G L E.
के लिए आवेदन करने से पहले पूरी तरह से
E. C G L E.
के लिए दस्तावेज सत्यापन प्रक्रिया विभागों संगठनों की घोषणा के बाद आयोग आवेदनों की विस्तृत जांच नहीं करेगा और लिखित परीक्षा के समय अन्य पहलू और इसलिए उम्मीदवारी होगी केवल अस्थायी रूप से स्वीकार किया गया।
D V.
उम्मीदवारों को की आवश्यकताओं से गुजरना होगा। शैक्षिक योग्यता, अनुभव, आयु, शारीरिक और चिकित्सा मानक आदि खुद को संतुष्ट करें कि वे पद के लिए पात्र हैं और उनके पास वैध दस्तावेज हैं। उनकी शैक्षिक योग्यता और जाति के समर्थन में प्रमाण पत्र दस्तावेज हमारे द्वारा दस्तावेज सत्यापन के समय श्रेणी आदि की मांग की जाएगी। लोधी रोड भारत सरकार कर्मचारी चयन कार्मिक मंत्रालय जनता शिकायतें और पेंशन नंबर बारह सीजीओ कॉम्प्लेक्स लोधी रोड नई दिल्ली। महत्वपूर्ण सूचना संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा।
2022 P P Underscore 1.
संयुक्त के लिए इच्छुक उम्मीदवार स्तरीय परीक्षा।
2022. CGLE 2022.
परीक्षा की सूचना दिनांकित देखें 17 सितंबर 2022 और निम्नलिखित नोट करें। उन्हें अपना ऑनलाइन आवेदन अंतिम तिथि से बहुत पहले जमा करना चाहिए अर्थात और वियोग की संभावना से बचने के लिए अंतिम तिथि तक प्रतीक्षा न करें। सर्वर पर भारी ट्रैफ़िक के कारण वेबसाइट पर लॉगिन करने में असमर्थता या विफलता समापन के दिनों में उम्मीदवारों को आगे आगाह किया जाता है कि अंतिम का कोई विस्तार नहीं या आवेदन जमा करने की अनुमति किसी भी परिस्थिति में दी जाएगी। सीजीएलई के लिए परीक्षा की योजना और पाठ्यक्रम और चयन का तरीका
CGLE 2021.
की तुलना में अलग है। उसी के बारे में विस्तार से बताया गया है। 2022 उम्मीदवारों को उसी के माध्यम से जाने की सलाह दी जाती है। सीजीएलई 2022 के लिए आवेदन करना
CGLE 2022.
के लिए दस्तावेज़ सत्यापन प्रक्रिया उपयोगकर्ता द्वारा की जाएगी।
DV.
आयोग द्वारा अंतिम परिणाम की घोषणा के बाद निर्णय। आयोग आवेदनों की विस्तृत जाँच नहीं करेगा और लिखित परीक्षा के समय अन्य पहलू और इसलिए उम्मीदवारी होगी केवल अस्थायी रूप से स्वीकार किया गया। उम्मीदवारों को की आवश्यकताओं से गुजरना होगा। शैक्षिक योग्यता, अनुभव, आयु, शारीरिक और चिकित्सा मानक आदि खुद को संतुष्ट करें कि वे पद के लिए पात्र हैं और उनके पास वैध दस्तावेज़ हैं। उनकी शैक्षिक योग्यता और जाति के समर्थन में प्रमाण पत्र दस्तावेज़ हमारे द्वारा दस्तावेज़ सत्यापन के समय श्रेणी आदि की मांग की जाएगी। भारत सरकार कर्मचारी चयन आयोग, कार्मिक मंत्रालय, जनता शिकायतें और पेंशन, ब्लॉक नंबर बारह, सीजीओ कॉम्प्लेक्स, लोधी, नई दिल्ली डैश एक लाख दस हज़ार तीन। संयुक्त स्नातक के इच्छुक उम्मीदवार 2022 दिनांकित परीक्षा की सूचना का उल्लेख कर सकते हैं। उन्हें अपना ऑनलाइन आवेदन अंतिम तिथि से बहुत पहले जमा कर देना चाहिए और वियोग की संभावना से बचने के लिए अंतिम तिथि तक प्रतीक्षा न करें। सर्वर पर भारी ट्रैफ़िक के कारण वेबसाइट पर लॉगिन करने में असमर्थता या विफलता उम्मीदवारों को आगे आगाह किया जाता है कि अंतिम का कोई विस्तार नहीं या आवेदन जमा करने की अनुमति किसी भी परिस्थिति में दी जाएगी।
CGLE 2022.
के लिए परीक्षा की योजना और पाठ्यक्रम और चयन का तरीका 2021 उसी के बारे में विस्तार से बताया गया है। 2022 उम्मीदवारों को उसी के माध्यम से जाने की सलाह दी जाती है। उपयोगकर्ता द्वारा किया जाएगा आयोग द्वारा अंतिम परिणाम। आयोग पात्रता के लिए आवेदनों की विस्तृत जाँच नहीं करेगा और लिखित परीक्षा के समय अन्य पहलू और इसलिए उम्मीदवारी होगी केवल अस्थायी रूप से स्वीकार किया गया। उम्मीदवारों को की आवश्यकताओं से गुजरना होगा। शैक्षिक योग्यता, अनुभव, आयु, शारीरिक और चिकित्सा मानक आदि और खुद को संतुष्ट करें कि वे पद के लिए पात्र है और उनके पास वैध दस्तावेज़ हैं। उनकी शैक्षिक योग्यता और जाति के समर्थन में प्रमाण पत्र दस्तावेज़ उपयोगकर्ता द्वारा दस्तावेज़ सत्यापन के समय श्रेणी आदि की मांग की जाएगी।
तो देखा दोस्तों आपने यहाँ पे हमने जो फर्स्ट पेज है उसको रीड किया बहुत अच्छे से, ठीक है। इसमें ये क्या कह रहे हैं कि भाई जो आपका इस बार पैटर्न है वो हमने खैर पहले डिटेल वीडियो में बता ही दिया था जब हमारा नोटिफिकेशन आया था SSC CGL का ट्वेंटी ट्वेंटी टू का, तो उसमें हमने बताया था कि इस बार पैटर्न चेंज किया गया है, ठीक है। तो पैटर्न में क्या चेंजेस है, वही कि टीयर वन इस बार क्वालिफाई कर दिया है, पहले इसके मार्क्स जुड़ते थे, टू हंड्रेड मार्क्स का क्वालिफाइंग हो गया है। और जो सेकंड इसका पेपर होगा उसमें थोड़ा सा चेंजेस किया गया है सिलेबस में, वो सारा हमने पहले से ही आपको बता ही रखा है ना। और जो इसमें थर्ड होता था टीयर थ्री डिस्क्रिप्टिव, वो यहाँ पे दोस्तों कैंसिल कर दिया गया है, वो आपका इस बार नहीं होने वाला है, तो ये सबसे अच्छी बात है। बाकी टीयर टू में ही आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कंडक्ट कराया जाएगा। वो टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है, कितना टाइम मिलता है, उसमें छूट मिलती है कि नहीं मिलती है visually impaired को या किसी भी दिव्यांग को, उससे रिलेटेड अगर आप वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं एक डिफरेंट एक वीडियो आप सभी के लिए लेके आऊँगा उससे रिलेटेड, ठीक है, उससे रिलेटेड। तो चलिए अब मैं इसका सेकंड पेज पढ़ लेते हैं हम दोस्तों, जो सेकंड पेज है इसका वो पढ़ लेंगे हम
Reasons. One new trip recent apps. Drive CGLE under drive page 4 of department slash
भारत सरकार
हिंदी में।
organization function med Function clear. Select copy. Copied. Reasons. Home. Reasons. One U drive C translate. Translate page back. Enter text. And showing recently cop department slash organiz departments go. English, India, Q W E R T Y, keyboard hidden.
तो चलिए दोस्तों, इसका जो सेकंड पेज है अब हम उसको हिंदी में रीड कर लेते हैं एक बार, फिर लास्ट वाले पेज को रीड करेंगे।
Departments slash organizations. Physics Hindi.
आ, दोस्तों मैं एक एक काम करता हूँ कि
Reasons. One U recent translate drive C G L E under drive. Page four of five.
सेकंड पेज और थर्ड पेज एक साथ ही कॉपी कर लेता हूँ।
भारत सरकार कर्मचारी चयन
Page two, page three, and empowerment resident departments slash organizations and empowerment departments slash organizations. Physical and medical staff function med function clear. Copy. Append copy. Copied. And empowerment resident function med function clear. So copy. Append. Appended.
चलिए मैंने दोनों को एक साथ कॉपी कर लिया ताकि हमारा टाइम बचे।
Reasons. One U recent drive C translate advanced options. Translate. Trans page 4607 PM back. Enter text. And showing recently copy departments slash or departments go. In departments slash organizations. Hindi. Copy speak translated text.
चलिए हिंदी में पढ़िए इसको, फिर हम बात करते हैं।
विभाग संगठन द्वारा शारीरिक और चिकित्सा मानकों का पता लगाया जाएगा। अंतिम परिणाम की घोषणा के बाद उपयोगकर्ता विभाग संगठन जांच के बाद ईक्यू जाति श्रेणी आदि के प्रमाण पत्र दस्तावेज यदि कोई दावा किया गया है आवेदन वैध प्रमाण पत्रों दस्तावेजों द्वारा प्रमाणित नहीं है उम्मीदवार की उम्मीदवारी को उपयोगकर्ता विभागों द्वारा रद्द अस्वीकार कर दिया जाएगा। संगठन ऐसे परिदृश्य में उम्मीदवार इसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार होगा और आयोग की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इसमें प्राप्त कोई शिकायत डाक, फैक्स, ईमेल, हाथ से आदि जैसे किसी भी रूप में संबंध पर विचार नहीं किया जाएगा। आयोग और सरसरी तौर पर खारिज कर दिया जाएगा।
If
उम्मीदवारों से विभिन्न पदों और विभागों के लिए वरीयता ली जाएगी। आयोग की वेबसाइट पर ऑनलाइन विकल्प फॉर्म के माध्यम से पहले अंतिम परिणाम की घोषणा। एक उम्मीदवार पर एक पद के लिए विचार नहीं किया जाएगा और मंत्रालय विभाग संगठन यदि उसने इसके लिए अपनी वरीयता का संकेत नहीं दिया है। एक बार सबमिट किए गए विकल्पों को अंतिम माना जाएगा और बाद में बदला नहीं जाएगा किन्हीं भी परिस्थितियों में। इसलिए उम्मीदवारों को इस तरह के अभ्यास में सावधान रहना चाहिए। विकल्प उम्मीदवार जो वेबसाइट पर अपनी पोस्ट वरीयता को जमा नहीं करते हैं निर्धारित समय के भीतर आयोग फाइनल में किसी भी पद के लिए विचार नहीं किया जाएगा। परिणाम ऐसे उम्मीदवारों को व्यायाम करने का एक और अवसर प्रदान नहीं किया जाएगा। पदों के लिए वरीयता और उसी के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार होगा। कोई शिकायत इस संबंध में डाक, फैक्स, ईमेल, हाथ से आदि किसी भी रूप में प्राप्त नहीं होगा। आयोग द्वारा मनोरंजन किया जाएगा और सरसरी तौर पर खारिज कर दिया जाएगा।
V
इंस्पेक्टर, केंद्रीय उत्पाद शुल्क परीक्षक निवारक अधिकारी जैसे कुछ पद हैं। सीबीएन वित्त मंत्रालय में इंस्पेक्टर और sub inspector, sub inspector junior NCB, MHI में खुफिया अधिकारी, सीबीआई में सब इंस्पेक्टर और बीआरओ में एनआईए, यूडीसी आदि जिनमें शारीरिक मानकों, शारीरिक परीक्षण और की विशिष्ट आवश्यकता होती है। चिकित्सा मानक जिसका विवरण अनुबंध और अनुलग्नक में दिया गया है।
X V I I X V I I I
सीजीएलई 2022 की सूचना के संबंध में शारीरिक और चिकित्सा मानकों का पता लगाया जाएगा। अंतिम परिणाम की घोषणा के बाद उपयोगकर्ता विभाग संगठन उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे संबंधित उपयोगकर्ता विभाग संगठन से संपर्क करें। आगे स्पष्टीकरण यदि कोई हो।
Y
व्यक्तियों के अधिकारों के तहत विभिन्न बेंचमार्क विकलांगों के लिए पदों की उपयुक्तता विकलांग आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के अनुसार विचार किया जाएगा। विभाग द्वारा जारी अधिसूचना संख्या अड़तीस से सोलह दो हजार डी डी दिनांक 4 जनवरी 2021 विकलांग व्यक्तियों का सशक्तिकरण दिव्यांगजन।
3 1810.
N.
तो दोस्तों यहाँ पे जो सारी चीज़ें की गई हैं बहुत अच्छे से आपको समझ आ गई होंगी, ठीक है। तो मेनली दोस्तों आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है कि जो दिव्यांग है, जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी वाले हैं, उनके लिए यहाँ पे ये बताया गया है भाई जो आपका आरपीडी एक्ट 2016 है, the rights of person with disability act, उसके अकॉर्डिंगली आपको पोस्टिंग दी जाएगी, उसके अकॉर्डिंगली आपकी जो पोस्टें हैं वो अलॉटमेंट की जाएंगी। नंबर एक ये। नंबर दो यहाँ पे ये कहा गया है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए कि भाई जो फोटो है उसको बड़े ध्यान से आपने अपलोड करना है, थंब को बड़े ध्यान से अपलोड करना है, यदि आप साइन करते हैं तो साइन को, क्योंकि दोस्तों इस बार चेंजेस ये है कि भाई एसएससी डीवी आपका नहीं करवाने वाला है, तो जो यूज़र डिपार्टमेंट डीवी कराएगा वो किसी भी जो आप शिकायत करेंगे उस पर विचार नहीं किया जाएगा, चाहे आप डाक के माध्यम से करें, ईमेल के माध्यम से करें, कोई फैक्स भेजें, वो आपका स्वीकार नहीं होगा। साफ साफ यहाँ पे लिखा गया है, उसको रद्द कर दिया जाएगा, उसको अस्वीकार कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आपने बड़े ध्यान से एक चीज़ यहाँ पे समझनी है कि जब आप फॉर्म भरेंगे तो हर एक चीज़ को, हर एक डिटेल को बड़े ध्यान से भरना है और ध्यान से समझना है, ठीक है। बाकी डिटेल नोटिफिकेशन, ये जो notice है वो सारा हमने रीड कर लिया हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, और आपको अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर हो, हो गई होंगी। और यहाँ पे मेनली एक बात कही गई है कि आपका जो यहाँ पे फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो आठ अक्टूबर है, तो आप लास्ट डेट का वेट ना करें, क्योंकि पाँच अक्टूबर से ही जो सर्वर है वो डाउन होना शुरू हो जाता है। जैसे पेमेंट, जैसे वी आई की, पीडब्ल्यूडी की तो खैर फीस नहीं लगती है, जो अदर कैटेगरी है वो फीस भरते हैं तो उनकी पेमेंट अटक जाती है, या और चीज़ें बहुत सारी होती हैं जिनमें बहुत सी दिक्कतें आ जाती हैं, ठीक है। तो लास्ट डेट का आपने बिल्कुल भी वेट नहीं करना है। अगर अभी तक भी फॉर्म नहीं भरा है तो फॉर्म भर दीजिए। यदि पहले से फॉर्म भर दिया, कोई मिस्टेक हो गई है, फॉर्म को सही करना चाहते हैं तो आपको बारह अक्टूबर को करेक्शन विंडो ओपन हो जाएगी। जैसे ही वो ओपन होगी मेरे द्वारा वीडियो के माध्यम से आप सभी को बता दिया जाएगा, ठीक है। तो मेनली यही था कि एसएससी इस बार डीवी अपना नहीं कराएगा, इस बार यूज़र डिपार्टमेंट कराएंगे। फॉर्म भरते समय आपको फ़ोटो का ध्यान रखना है, साइन का ध्यान रखना है, और जो डिटेल आप भरते हैं, कैटेगरी हो गई या आपका और नेम हो गया, और सब चीज़ें होती हैं, उन चीज़ों का ध्यान रखना है। बाकी तो सब मैंने आपको शुरू में ही बता दिया, ठीक है। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स SSC CGL के रिगार्डिंग था 2022, और सिलेबस का भी मैंने बता ही दिया क्या चेंजेस हुए हैं इस बार। और यदि और भी कोई सवाल आपका इससे रिलेटेड रह जाता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, पास में बेल आइकन होता है उसको ऑल पर जरूर सेट कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा सभी के साथ, और कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिएगा कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। सो गाइस, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।